आपने कभी जेंगा खेला है? अगर खेला है तो शायद आपको मालूम होगा कि बिल्डिंग की नींव अगर कमजोर होगी तो कभी ना कभी ये ऊंची वाली इमारत गिरेगी गिरेगी तो जरूर। कुछ ऐसा ही हुआ रिसेंटली जब एक अमेरिकन कंपनी hindenburg research ने Adani Enterprises के बारे में कुछ ऐसी ही चेतावनी दी कि कंपनी की जो नींव है ना थोड़ी कमजोर है, कर्ज में कंपनी डूबी हुई है, स्टॉक मार्केट मैनिपुलेशन कर रही है और उसका स्टॉक 80% से भी ज्यादा गिर सकता है। इसके बाद hindenburg research और Adani Enterprises में पिछले एक हफ्ते में काफी तूतू मैं हो चुकी है और यह सिलसिला अभी भी जारी है। Adani Enterprises के स्टॉक्स बुरी तरीके से पिट चुके हैं। आज मंडे को चार Adani stocks lower circuit breaker भी हिट कर चुके हैं। दूसरे भी स्टॉक्स उसी के आसपास ही हैं। Adani गैस की तो गैस ही निकल गई है, 40% तक ऑलरेडी डाउन हो चुकी है। hindenburg का मानना है कि 40% अभी और भी बाकी है नीचे जाना। उधर Adani ने आग बबूला होकर इसे देश के खिलाफ एक साजिश बताया है और कहा है कि उनसे कोई भी गलती नहीं हुई है, सारे मामले ऑलरेडी कोर्ट में गलत साबित हो चुके हैं। उसके जवाब में hindenburg ने कहा है कि वो अपने Report पर एकदम डटे हुए हैं, हर पॉइंट पर डटे हुए हैं और फ्रॉड फ्रॉड ही होता है, चाहे वो फ्रॉड दुनिया का सबसे अमीर इंसान ही क्यों ना करे। deshbhakt के इस एपिसोड को बनाते बनाते थोड़ा वक्त लग गया। तीन वजह हैं इसके बारे में। आरोप काफी संगीन है। अगर ये आरोप सच निकलते हैं तो Adani छोड़ो, हमारे स्टॉक मार्केट को जोर का और लंबे अरसे तक धक्का लगेगा। दूसरा कारण, हम वन साइडेड नैरेटिव नहीं कैरी करना चाहते थे कि hindenburg ने क्या कहा। थोड़ा इंतजार हमने इसलिए किया कि ये तो देख लें कि Adani ने अपने रिप्लाई में क्या कहा है और hindenburg जो है उसकी असलियत क्या है, ये तो जरा परख लें। और तीसरा जो कारण है, ये पर्सनल है। Adani के बारे में कोई भी एपिसोड बनाते समय हमें भी दो बार सोचना पड़ता है, उसकी पहुंच पता नहीं कहां कहां तक है। हमने कुछ अरसे पहले एक Adani पर एपिसोड बनाया था कि Adani एंटरप्रेन्योर है या ओलिगार्क है। अचानक एक दिन यूट्यूब पर इस वीडियो को स्ट्राइक किया गया, इसको डीमोनेटाइज किया गया और हमें बताया गया कि इस वीडियो में गाली गलौच है। अब हम deshbhakt पर किसी के खिलाफ गाली गलौच तो करते नहीं हैं, और वो भी Adani पर गाली। यार मॉर्निंग इवनिंग आफ्टरनून वॉक क्या बंद करवाना है या अपने आप को जेल में पाना है? अरे इतने सारे वीडियोस हैं यूट्यूब पर और यूट्यूब को यही वीडियो मिला था Adani के खिलाफ गाली गलौच वाली। तो इस वीडियो का क्या होने वाला है अगले कुछ घंटों में पता नहीं। तो भैया शेयर कर लो पहले ही, देख लो पहले ही, क्योंकि यूट्यूब क्या वजह कल निकाल ले इसकी मैं गारंटी नहीं ले सकता हूं। लेकिन इस बात पर कोई डाउट नहीं है कि इस एपिसोड को बहुत मेहनत से बनाया गया है। Manjul और मैंने मिलकर इस पर काफी टाइम लगाया है, पूरा वीकेंड लगा दिया और काफी दिन लगा दिए। दोनों पक्ष की बात हम आज आपके सामने रखेंगे इस एपिसोड में और पता लगाने की कोशिश करेंगे कि झूठ कौन बोल रहा है। क्या सच में Adani दुनिया का सबसे बड़ा कॉर्पोरेट कौन, सबसे बड़ा कॉर्पोरेट फ्रॉड आर्टिस्ट है, या फिर Adani के खिलाफ हो सकता है ये एक कंस्पिरेसी है?
लेकिन जो भी हो, Adani की एक बात हमें समझ में नहीं आती और हम उससे एकदम सहमत नहीं है कि यह hindenburg report देश के खिलाफ एक साजिश है। हमारे देश में सैकड़ों कंपनीज हैं और Adani पर सवाल पहले भी उठ चुके हैं। मॉर्निंग कॉन्टेक्स्ट पढ़ते हैं क्या? वेब में अच्छी पत्रकारिता हो रही है, पढ़िए। डिटेल्ड report पहले ही उनके खिलाफ छप चुकी है। फिच ग्रुप के बारे में सुना है? उसकी क्रेडिट साइट्स ने भी Adani को ओवर लीवरेज बहुत पहले ही बता दिया है और इसको एक एरिया ऑफ कंसर्न भी बोला था। तो Adani पहले देश के पीछे छुपना बंद करे, hindenburg research को चैलेंज करिए आप, इसको आप सू करिए, इसको आप खरीद लीजिए, मुझे फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन देश प्रेम और राष्ट्रवाद कोई नत्ता नहीं है जिस पर कोई भी नेता या उद्योगपति आकर अपना हाथ साफ ले पोंछ के चला जाए।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
24 जनवरी को जब नाटू नाटू ऑस्कर के लिए नॉमिनेट हो रहा था, पूरे देश का नाम रोशन हो रहा था, उसी समय दुनिया के तीसरे सबसे अमीर इंसान Gautam Adani का नाम एक मामूली से report में मिट्टी पलेट हो रहा था। एक ऐसी कंपनी जिसके यहां पांच चुट्टे पुट्टे लोग काम कर रहे थे, लेकिन यही चुट्टू पुट्टू कंपनी और यही पांच लोगों वाली कंपनी ने सत्तर BILLION डॉलर प्लस का घाटा करवा दिया adani group का अगले कुछ दिनों में। साथ ही साथ सारे बैंक्स जिन्होंने Adani पर पैसा लगाया है, साथ ही साथ एलआईसी, इन सबके भी स्टॉक्स बॉयकॉट गैंग की उम्मीदों की तरह बिखर गए। इस एपिसोड को रिकॉर्ड करते समय Adani Enterprises सत्तर सेवेंटी टू BILLION डॉलर्स उनके हवा हो चुके हैं और वो फोर्ब्स के रिचेस्ट रैंक में थर्ड नंबर, थर्ड पायदान से सीधे सातवें तक तो ऑलरेडी पहुंच चुके हैं। आपके देखते देखते शायद और भी फिसल गए होंगे। इस सब फसाद के पीछे short seller research company Hindenburg research, और इससे भारत देश पर नहीं तो लेकिन Adani पर जरूर निशाना किया, उस पर जरूर अटैक किया। hindenburg की report का हेडलाइन तो पढ़ लो, how the world's third richest man is pulling the largest con in history. मतलब कैसे दुनिया के तीसरे सबसे अमीर इंसान दुनिया का सबसे बड़ा घपला घोटाला कर रहे हैं। कितना सच है, कितना झूठ है इस दावे में, कौन है या यह कंस्पिरेसी है, पता लगाते हैं। Adani के ऊपर आरोप समझने के लिए सबसे पहले तो शॉर्ट सेलिंग का बेसिक आइडिया होना चाहिए। अगर आप स्टॉक खरीदते हैं तो आप तभी तो पैसे कमाएंगे जब स्टॉक ऊपर जाएगा।
ये है आम जिंदगी।
लेकिन अगर आप स्टॉक को शॉर्ट करते हो, यानी ऐसी पोजीशन लेते हो कि यह स्टॉक भाई साहब गिरेगी, तब आप पैसा तभी कमा सकते हो जब वो स्टॉक नीचे आता है।
ये है मेंटोस जिंदगी।
यही मेंटोस जिंदगी का एग्जाम्पल हर्षद भाई ने भी दिया था, हजार का बेचा, आठ सौ में वापस खरीदा। hindenburg research यही काम करती है, कमजोर या घपले वाली कंपनी को पकड़ती है, उसे स्टडी करती है, एनालाइज करती है, उसकी पोल खोलती है, उसके खिलाफ पोजीशन लेती है और स्टॉक को फिर गिराया जाता है इंफॉर्मेशन को पब्लिक करके। यह अटपटा तो लगता है लेकिन लीगल है। बहुत लोगों का यह मानना है कि hindenburg जैसे कंपनीज market में घपले, स्टॉक मैनिपुलेशन को काबू में रखते हैं क्योंकि वो कंपनीज की पोल खोलते हैं।
वैसे ये काम तो market रेगुलेटर का है, लेकिन जब मियां बीबी राजी तो market रेगुलेटर क्या कर सकता है।
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप?
चलिए एक मिनट वाली जरा हिस्ट्री रिवाइंड कर लेते हैं। 1937 hindenburg उस समय का सबसे बड़ा हवाई जहाज था पूरे दुनिया में। टाइटैनिक जैसा विशाल, लेकिन उड़ता भी था। दुनिया भर में सनसनी मच गई इस चमत्कार को देख के, और इससे हवाई यात्रा का भविष्य भी बताया गया। लेकिन जब अकस्मात दुर्घटना घटी तब इसकी कमजोरियां सामने आई। तब यह विशाल जहाज धू धू करके जमीन पर आ गिरा, बहुत सारी जानें भी गई, और यह सब कुछ हुआ सिर्फ 40 सेकंड में। 40 सेकंड में एयरशिप्स फ्यूचर से हिस्ट्री ऑफ एविएशन हो गई। इस दुर्घटना के 80 साल बाद 2017 में नीट एंडरसन ने एक ऐसी कंपनी बनाई जिसका नाम उसने hindenburg रखा और काम भी वही करना शुरू कर दिया। कमजोर या घपले वाली कंपनी को पकड़ो, उसको ढेर सारा उस पर रिसर्च करो और उसके साथ hindenburg कर दो, यानी शेयर प्राइस में ऐसी आग लगा दो कि वो क्रैश हो जाए। तो hindenburg ने कोई पत्रकारिता बाय द वे यहां नहीं की है। सबसे पहले तो ये खुलासा कर दे, अपने प्रॉफिट के लिए उन्होंने ये खुलासा किया, जैसा कि निकोला नाम की एक कंपनी के साथ उन्होंने किया था। वहां के एम्प्लॉय से बात करके, पब्लिक रिपोर्ट्स को डिटेल में एनालिसिस करके यह दावा किया कि कंपनी के फाउंडर ट्रेवर मिल्टन जो हैं, उन्होंने फ्रॉड करके कंपनी को इस लेवल तक पहुंचाया है और शेयर्स को गलत मैनिपुलेट करके इतने ऊपर लेवल्स तक वो ले गए हैं। इस रिसर्च के आने के बाद निकोला कंपनी के शेयर्स जो कि 60-65 यूएस डॉलर्स पर चल रहे थे, वो तीन डॉलर तक भी नहीं रह पाए। कंपनी का बट्टा धार कर दिया। hindenburg ने इस कंपनी के शेयर्स को शॉर्ट करके अच्छा खासा मोटा पैसा कमाया। कई यूएस कंपनीज पर इसी तरीके से hindenburg ने धावा बोला है, लेकिन यूएसए में कोई hindenburg को एंटी नेशनल अर्बन नक्सल नहीं बोलता है, बल्कि कंपनीज उन्हें और भी डर और इज्जत की निगाहों से देखते हैं। तो market में hindenburg का जो रेप्यूटेशन है वो काफी सॉलिड है। मैंने दो साल का रिसर्च अगर किया है तो किया है। कुछ ऐसा ही हुआ फिर ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी को, जब hindenburg ने कहा कि Adani में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है। यह दावा किया कि कंपनी में कई शेयर अकाउंटिंग फ्रॉड्स हुए हैं और उसके शेयर्स हाईली इन्फ्लेटेड हैं, 80-80% तक इन्फ्लेटेड हैं। वैसे तो एलिगेशंस की लिस्ट काफी लंबी है, लेकिन सच और झूठ कौन या कंस्पिरेसी समझने के लिए जल्दी से कुछ हेडलाइंस टटोल लेते हैं। करीब दो साल चले इस रिसर्च में यह दावा किया गया है कि Adani के सात लिस्टेड कंपनीज में पिछले तीन सालों में 100 BILLION डॉलर का इजाफा हुआ है स्टॉक प्राइस बढ़ने की वजह से। ये सातों कंपनीज का एवरेज हाइक आप मान के चलिए 820% हुआ है। पिछले तीन सालों में आपका एवरेज हाइक कितना था? और पूरे सेंसेक्स का अगर आप रिटर्न भी मान ले इस पीरियड में तो 50% तक ही आता है। तो Adani कंपनीज ने कौन सी ऐसी अलग फकीरी पकड़ ली कि कोविड काल में उन्हें अमृत काल मिल गया है? तीन साल में Adani का अपना वेल्थ तो 80% से भी ज्यादा बढ़ चुका। आई Report में यह भी लिखा गया कि adani group में जो 22 की मेंबर्स है उनमें से आठ तो Adani के फैमिली मेंबर्स ही हैं।
ओहो, आप कहोगे परिवारवाद प्रोमैक्स, लेकिन प्रॉब्लम परिवारवाद से नहीं है। hindenburg report का यह कहना है कि परिवार अगर स्टॉक कंट्रोल कर रहा है रिमोटली तो Adani ने इसको फाइंडिंग्स में डिक्लेयर नहीं किया है, उन्हें अलग एंटिटीज बताया है। प्रॉब्लम नंबर तीन, Adani group जिसपे चार इन्वेस्टिगेशंस चल रही हैं मनी लॉन्ड्रिंग के, उस पर यह भी आरोप है कि उसने मॉरिशस, यूएई, कैरेबियन आइलैंड्स में बेनामी कंपनीज बैठाई हैं और फर्जी एक्सपोर्ट इंपोर्ट बिल्स भी बनाए हैं। पॉइंट नंबर चार, Gautam Adani के छोटे भाई राजेश Adani को 2004-5 में डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस ने डायमंड ट्रेडिंग के नाम पर फ्रॉड करने का जिम्मेदार माना और इस मामले में वो दो बार अरेस्ट भी हुए। इस महान अचीवमेंट के कारण उन्हें Adani group का एमडी भी बनाया गया। पॉइंट नंबर पांच, hindenburg ने मॉरिशस में करीबन 40 ऐसी कंपनीज को आइडेंटिफाई किया जो Gautam Adani के बड़े भाई विनोद Adani के कंट्रोल में है, जिसके पास ना पक्के कागज हैं, ना कोई बिजनेस सेटअप है या सोर्स ऑफ मनी का डिटेल है, लेकिन ये कई BLLION डॉलर इन्वेस्ट कर किए जा रहे हैं Adani group ऑफ कंपनीज में। ये इन्वेस्टमेंट पॉलिसीज का वायलेशन है, hindenburg का यह मानना है। Adani का यह कहना है कि ये कंपनीज इंडिपेंडेंट है, उनके कंट्रोल से बाहर है। तो hindenburg कह रही है कि भैया तुम्हारा ही भाई है, जाके पूछ लो कि उसकी कंपनी में इतना पैसा क्यों डाल रहे हो, ये पैसा कहां से आ रहा है। यह बात का खुलासा नहीं हुआ है। पॉइंट नंबर छह, 2007 से सेबी की रिपोर्ट के अनुसार Adani पर चार्जेस लगाए गए थे कि उसने market स्कैमस्टर केतन पारिख की मदद से Adani के स्टॉक्स की वैल्यूएशन बढ़ाई थी। Adani का कहना है कि ये सारे मैटर्स कोर्ट में ऑलरेडी सुलझ चुके हैं। पॉइंट नंबर सात, Adani की सात कंपनीज के करीबन 600 सब्सिडरीज हैं और इतनी बड़ी कंपनी को शाह दंदेरिया नामक एक इंडिपेंडेंट ऑडिट कंपनी ऑडिट करती है। ये कितनी छोटी कंपनी है इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि इसकी अपनी खुद की कोई क्लियर वेबसाइट भी नहीं है और सिर्फ चार पार्टनर्स और 11 एम्प्लॉइज हैं। मतलब अकाउंटिंग फ्रॉड को जो रोकती है, जो कंट्रोल करती है, जो चेक करती है, उसकी खुद ही प्रॉपर डिटेल्स नहीं है। Adani का कहना है कि ये सारे क्वालिफाइड लोग हैं, इवन अगर यंग हैं लेकिन क्वालिफाइड हैं और यही कंपनी को ऑडिट करते हैं, साथ ही साथ दूसरे कंपनीज को और भी बड़ी कंपनीज ऑडिट करती है। पॉइंट नंबर आठ, इन छोटी बातों के अलावा रिपोर्ट में यह भी एलिगेशन है कि Adani ने भारी भरकम कर्जा उठा के रखा है और यह कि Adani ने अपने शेयर्स के बदले में और भी market से लोन उठा के रखा है। मतलब सिंपल भाषा में लोन लेकर कंपनी बनाई, लोन लेकर शेयर दाम को बढ़ाया गया और फिर उन बढ़े रेट्स पर फिर से लोन लिया गया। इसको कहते हैं डेट फ्यूल्ड ग्रोथ। और होता यह है कि कर्जा कंपनी का इतना ज्यादा होता है कि एसेट से दुगना हो जाता है, बाद में जाकर यह प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। Adani के प्रेजेंट लोन अभी दो लाख करोड़ बताया जाता है, जिसमें अस्सी हजार करोड़ सिर्फ इंडियन बैंक से लिए गए हैं। यही कारण है कि Adani का नुकसान इन बैंक्स का नुकसान भी बन सकता है अगर यह लोन चुट्टा नहीं होता है। Adani के स्टॉक्स के साथ साथ ये बैंक्स के स्टॉक्स इसी वजह से गिरे हैं। Adani का कहना है कि उनके बिजनेस पैसा जनरेट करती हैं और अब उन्होंने अपना डेट बर्डन भी कम करना शुरू कर दिया है।
लेकिन मेन जो डिस्टर्बिंग पॉइंट है, जो एलिगेशन है, वो स्टॉक प्राइस मैनिपुलेशन का आरोप है। स्टॉक प्राइस डिमांड और सप्लाई का मैथ्स फॉलो करती है। सिंपल मैथ्स में अगर बोलें कि स्टॉक का डिमांड अगर ज्यादा होता है सप्लाई से तो भाई शेयर प्राइस बढ़ेगा, और अगर डिमांड कम होता है सप्लाई से, माने सप्लाई ज्यादा है तो दाम कम हो जाएंगे। लेकिन अगर सप्लाई अपनी मुट्ठी में कर लो तो Adani के शेयर्स का जो फ्लोट है, माने जो फ्री मार्केट में अवेलेबल शेयर्स है, वो बहुत कम है। क्यों? 73% प्रमोटर्स के पास है, Adani के पास खुद ही 73% है। जो मैक्सिमम परमिसेबल होता है under Indian regulation is about 75%, तो वो ऑलरेडी लिमिट तक है कि कंपनी अपने कंट्रोल में है। बचे आपके 27%। चलो ठीक है, 27% है, मार्केट में डीलिंग होती है उससे, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन अगर उस 27 से 15% और हटा दो, मॉरिशस केमन आइलैंड से यही चीज कंट्रोल हो रहा है। hindenburg का यह कहना है कि यह भी कंट्रोल हो रहा है Adani के through, indirectly through his family. बचा बचाया आपके पास 10% है, उस पर एसबीआई, एलआईसी जैसे मोटे इन्वेस्टर्स बैठे हैं। तो शेयर्स बचे कितने रेगुलर ट्रेडर्स के लिए? 3 से 5%। तो जब सप्लाई इतनी कम होगी तो प्राइस तो आसमान छू ही सकती है, मैनिपुलेशन आसान है। फॉर कंपैरिजन, येस बैंक में आपको 4 करोड़ शेयर्स मार्केट में आपको मिल जाएंगे ओपन मार्केट में, Adani के आपको 4 लाख तक शेयर्स मिल पाएंगे। लेकिन मजे की बात यह है कि शायद इसी कारण से Adani के शेयर्स टोटल कोलैप्स नहीं करेंगे, उतना डैमेज नहीं होगा क्योंकि शेयर्स है ही नहीं। बेचेगा कौन? ना एसबीआई बेचेगा, ना एलआईसी बेचेगा, ना मॉरिशस की कंपनीज बेचेगी, और प्रमोटर तो खुद अपने आप क्यों बेचेगा लॉस में। तो हो सकता है इसी के चलते डैमेज कंट्रोल हो जाए और इसी को कहते हैं मास्टर स्ट्रोक। उधर Adani ने भी अपना दागना शुरू कर दिया है, रिप्लाई करना शुरू कर दिया है। उन्होंने कहा है कि इस रिपोर्ट के खिलाफ हम लीगल एक्शन लेंगे और यह भी कहा है कि hindenburg की सारी रिपोर्ट फर्जी और बेबुनियाद है। hindenburg एक शॉर्ट सेलिंग कंपनी है और इसीलिए उन्होंने जानबूझ के Adani के स्टॉक्स को गिराने के लिए यह रिपोर्ट रिलीज किया है। लेकिन अगर hindenburg की रिपोर्ट को फाड़ कर हम डस्टबिन में फेंक देते हैं, मान लीजिए सब सच है, शॉर्ट सेलर है, जबरदस्ती की है, जानबूझ के किया है, अगर हम इस रिपोर्ट को फाड़ के डस्टबिन में भी फेंक देते हैं तब भी कुछ अहम सवाल हैं जिसका जवाब Adani को देना पड़ेगा कुछ दिनों में। जैसे एलआईसी और Adani का यह रिश्ता क्या है, इसे क्या कहलाते हैं? सरकार के कहने पर चलती है एलआईसी और इंश्योरेंस सेक्टर में 98% इन्वेस्टमेंट, माने इंश्योरेंस सेक्टर को अगर आप पूरा उठा लो उसमें 98% इन्वेस्टमेंट सिर्फ एक कंपनी ने Adani में करके रखी है और वो है एलआईसी। भाई ऐसा क्या दिखता है एलआईसी को? सितंबर 2020 से अभी तक एलआईसी ने Adani में 10 गुना ज्यादा पैसा लगाया है। 7,300 करोड़ रुपए से 72,000 करोड़ रुपए एलआईसी ने लगाया है। ये इन्वेस्टर का पैसा है, ये आपका और हमारा पैसा है जो एलआईसी को गया है और एलआईसी उसमें डाल रही है। ऐसा क्यों किया गया है? क्योंकि पूरी की पूरी जो म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री है वो तो Adani के शेयर से दूर रहती है, क्योंकि उसका मानना है कि ये प्राइस ओवर वैल्यूड है। तो एलआईसी ऐसा काम क्यों कर रही है? और इतने हंगामे के बाद भी, 18,000 करोड़ के घाटे के बाद भी एलआईसी अभी भी Adani में ही पैसा लगा रहा है। गजब कॉन्फिडेंस।
या फिर कुछ मजबूरी हो सकती है। अब आते हैं कंस्पिरेसी के एंगल पर। अगर ये कंस्पिरेसी सच्ची में है तो hindenburg report ने टाटा, बिरला, इंफोसिस, विप्रो इन कंपनीज पर क्यों नहीं कभी ऐसा प्रहार किया है? मालूम है आपको इंफोसिस के शेयर्स कहां से कहां तक चले गए हैं, कितने लोगों को अमीर किया है इंफोसिस ने? ये काफी पुरानी कंपनीज हैं, कभी कोई दाग नहीं लगा है। लेकिन ये hindenburg, ये फिच रिपोर्ट, ये सारे के सारे लोग Adani के पीछे क्यों पड़ रहे? कहीं नेहरू की, खैर छोड़ो। दूसरा पॉइंट, इतनी बड़ी कंपनी एक रिपोर्ट से कांप कैसे जाती है? मान लेते हैं ये एक वेस्टेड रिपोर्ट था, लेकिन सिर्फ पांच लोगों की एक कंपनी एक ऐसा बड़ा साजिश कर सकती है कि देश का इतना बड़ा इंडस्ट्रियलिस्ट और देश की इतनी बड़ी कंपनी कांप जाती है। और अगर ये इंडिया के खिलाफ अटैक है तो फिर इंडिया काफी वीक है या फिर Adani के अकाउंट्स काफी कमजोर हैं। कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए आपको क्या लगता है कौन कमजोर है। पॉइंट नंबर तीन, क्या 1992 से अब तक कुछ बदला नहीं है? स्टॉक मैनिपुलेशन क्या उतना ही आसान है? सत्यम कंप्यूटर 2010, हर्षद मेहता 1992 और बीच में बहुत सारे और भी प्लेयर्स आ चुके हैं। तो सेबी, आरबीआई कर क्या रही थी? जमीन के अगेंस्ट लोन समझ में आता है, गोल्ड के अगेंस्ट लोन समझ में आता है, पर स्टॉक के अगेंस्ट, जिस स्टॉक को शायद गलत तरीके से बढ़ाया गया है, इन्फ्लेट किया है, उस पर आप लोन ले रहे हो, तो ऐसे केस में अगर डिफॉल्ट हो गया तो बैंक रिकवरी क्या करेगी? क्योंकि स्टॉक तो हो चुकी होगी, उसका तो गैस निकल चुका होगा। और इस केस से एक बड़ा सवाल यह भी आता है कि इन्वेस्टर, आम इन्वेस्टर का क्या होगा? हम कैसे जज करेंगे कंपनी को? Adani Enterprises एक लिस्टेड कंपनी है, सेंसेक्स और निफ्टी का हिस्सा है, गवर्नमेंट के गुड बुक्स में है, बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स हैंडल करती है, इसके प्रमोटर वर्ल्ड के थर्ड लार्ज रिचेस्ट इंसान कुछ दिन पहले तक थे। क्या ये सारी वजह नहीं है काफी एक कंपनी को ट्रस्ट करने के लिए? अब अगर ऐसी company government, SEBI, RBI, law सबको चूना लगा सकती है, तो फिर हम किस कंपनी पर भरोसा करें? हम स्टॉक market पे कैसे एंटर करें? इसी वजह से सेबी ने अब बोला है कि हम इस hindenburg report को अब पढ़ेंगे। एलआईसी ने भी चौड़ होकर कहा नहीं नहीं हम सवाल पूछेंगे। अच्छी बात है, पूछिए, क्योंकि जहां स्टॉक के गिरने से हमारा नुकसान होता है, वहीं बैंक का अगर लोन डिफॉल्ट हो गया तब चार्जेस के रूप में नो बैलेंस अकाउंट में पैसा आप और हम ही भरेंगे, बैंक वसूली ले लेगा। Adani को कुछ नहीं होने वाला है, हम लोगों की ही कमर टूटेगी। एलआईसी को अगर कुछ हो जाता है तो Adani का कुछ नहीं होगा, आपकी और हमारी लाइफ इंश्योरेंस खतरे में आ सकती है। Adani ने डिफेंस तो माउंट किया है, यह बताने की कोशिश की है कि hindenburg को इंडियन मार्केट्स को समझने की काबिलियत नहीं है। जैसे कि हर प्रोजेक्ट के लिए एक बड़ी कंपनी एक सब्सिडरी बनाती है, ये एक आम प्रैक्टिस है। लेकिन market को यह रिपोर्ट के आने के एक हफ्ते बाद भी अभी तक पूरा विश्वास नहीं हो रहा है। 400 पेज का जवाब hindenburg को जो दिया गया, लेकिन रिसर्च एजेंसी कहती है कि उसमें लेक्चर ज्यादा है, फैक्ट्स बहुत कम है। Hindenburg कहती है कि Adani ने चाइनीज नेशनल चैंग चुंग ली के साथ Adani के क्या संबंध है इसको बताया नहीं है, इसका खुलासा नहीं किया है, और ना ही यह बताया है कि उनके बड़े भाई विनोद Adani के साथ उनके बिजनेस डीलिंग्स क्या हैं और कैसे हैं।
और बहुत सारे सवाल हैं जिन, जिसका जवाब अभी तक नहीं दिया गया है। इस पे कोई दो राहें नहीं है कि यह Adani के लंबे करियर में उनके लिए सबसे बड़ी चुनौती रही है और आने वाले हफ्तों में यह पता चलेगा कि Adani के शेयर्स डूबेंगे या तैरेंगे। लेकिन deshbhakt पर तो हम यही चाहेंगे कि Adani कोर्स करेक्शन करे, जो गलतियाँ हुई हैं उसे माने और कंपनी को और भी ट्रांसपेरेंट और मजबूत बनाने की कोशिश करे। हमारे देश में आज Adani एक नहीं, हमें 100 और Adani चाहिए हमारे देश को आगे बढ़ाने के लिए, लेकिन एक ट्रांसपेरेंट, लीगल और नॉन मैनिपुलेटिव तरीके से हमें अगले वाले Adani चाहिए। तो अगर इससे ट्रांसपेरेंसी बढ़ती है इस Report से तो बहुत अच्छी बात है। अगर यह Report एकदम फ्रॉड है तो आपको कॉल आउट करना पड़ेगा, लीगल एक्शन लेना पड़ेगा और पूरे दुनिया को दिखाना पड़ेगा कि यह एक कंस्पिरेसी थी।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।